दो मुरुपान और मध्यपान सहथ के लिए हानिका रखे, इससे करक रोख होता है। झाल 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 आवासम् पुरवासितत्वमतिरेकं जेत्तु आलीनया अंतलीन विचार अन्य भुरूति चापल्या समुद्धीरनं धात्रेई प्रजनातकं प्रदिमि उत्थानं भूजा द्योतकं अस्तित्वम् परयु द्विपात्तु विरजिम्हुन् जर्चरं भूटकं झाषिए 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 झाल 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 सावधान रहे समाज में खुले आम घूम रहा है एक सीरियल किला छे लोग जिसका आपस में कोई संबंद नहीं था उनका बेरहमी से कतल किया गया है सब को कला काट के मार रहा है एक किलाश पुरानी केमिकल फैक्टर में मिली है और दूसरे किलाश शहर से बाहर एक खेत में हध्यारा आज भी खुले आम खूम रहा है इसलिए जनता से अपील है कि वो घर में रहें और सुरक्षित रहें क्योंकि आप सुनिये जे कॉफिल पागल हो गया हो फिल्टर कॉफिल लाने के लिए कहा था ना क्या लेकर आई हो तुम वहे लाई हूँ जी अच्छे नहीं बनी किया इसे तेरे चेहरे पे फेखता हूँ चाटके देख रहे तब तुझे पता चलेगा अच्छी है या नहीं गूद मॉर्णिंग आँटी गूद मॉर्णिंग आंकल गूद मॉर्णिंग कैसी हो नीन अच्छी आई ना में बहुत अच्छी हूँ नई जगह है न इसलिए पूछा इन फैक्ट घर से अच्छी नीन तो यहां पर आई है, ठीक है. काम में ध्यान ही नहीं है. मैं दूसरी कॉफी लेकर आती हूँ. रोकावा. तेरा बेटा जैसी पीता है, वैसी नहीं लाना. मैं पीता हूँ, वैसे लाना. ठीक है. कहां जा रहे हो? नए बिजनस के बारे में एक फ्रेंड से बात करने जा रहा हूँ. एक घंटे में आ जाओगा. तुम भी चलो, तुमारा टाइम पास हो जाएगा. देखते हैं, नहाने के बाद अकर बॉड़ी पेन कम हुआ, तो चलते हैं. बॉड़ी पेन हो रहा है? तुम्हें कोई टैबलेट चाहिए, तु ले आँ. ज़रूरत नहीं, अगर आज सोने दोगे, तो काफी है. जाते समें, दर्वाजा बंद कर देना. कहाँ जा रहा है? एक फ्रेंड से मिलने जा रहा हूँ. ए तेरी तो… वो नहाने गई है. या, कमीने, शरम नहीं आती, फ्रेंड से मिलने क्यो जा रहा है, और तेरी नौकरी का क्या हुआ? फ्रेंड के साथ नौकरी के बारे में बात कर नहीं जा रहा हूँ, पापा. ओ, फ्रेंड, नौकरी देगा क्या, बहुत अमीर है क्या? तुझे खिलाना ही मेरे लिए भारी पढ़ रहा था, उपर से नालाइक शादी करके बीवी लेकर आ गए. सिर्फ दो दिन, अगर नौकरी नहीं मिली, तुम दुनों को लात मार के घर से बाहर निकाल दूगा. क्या है, इडियोट, जब दूख थे लिए और दूख और दूख और और दूगा ओम राजा अधिराजा एक्रसय साहिने नमो भयाउवई श्रवनाय कूर्महे शिर्डी माजे पंधर पूर साई बाभार मावर बाभार मावर शुद्ध भक्ति चंद्रभागा आवपुंदलीक जागा Choco Lich Jada Choco Lich Jada Hello A Chocolate Tea Yeah One Dozen delicious Pastry Yes Sir And One French Croissant please 540 रुपर What this is? इसलोगड में नो सर्ण नहीं जान्ग ब्रो नुखे अर्यूस्य। में विलागी जान्ग उड़ार लेटे क्या ब्लीज। नुखे भाबार मावर भाबार मावर जआर भाबार मावर शुद्धभक्ती चंद्रभागा भाव पुंडली कजागा गनु महने बाबासाई धाव पाव माझे आई घालिलु टांगन वन्दिन चरण तोल्यानि पाईन रुप तुझे ग्रेमे अलंगिन आनंदे पूजिन भावे वायन मने नमा स्वमेव माता पितात्वमेव स्वमेव बंधु सकात्वमेव विध्याद्रैवनं कमेव स्वमेव सर्वं ममदेवदेव काये नवाचा मजेंद्रियर्वा उध्यात्मनावा प्रकृति सोहावत् करो मिय यद्यत् सकलं परस्मय नारायन आयतिसमर्पयामी अचुतं केषवं राम नारायन उम रिष्णदामो दरं वासोदेवं रिधर भुपिका वल्लभं जानकी नायकम राम चंद्रं भज औरे राम हरे राम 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 हरे हरे अगेश लगा किया राम कैसा है मैं बहुत अच्छा हूँ हां एट राम मैं तुझे मार देगा पडूब्हेंते हैं नागेश का चीछ मैं तेरा पैसा थोड़ी डूबहूंगा यह क्या आखिर इससे तुने क्यों बोला मुझे समाझ में आ गया तू अभी डीद मुझे मेरा पैसा और आफिस जानता गल तु इस टाइम पे आजा मैंडोंं घ्रण गाल तो पुर्म कल तु आ ये फिर अपनी मा की कसम खा कर बोल देगा अटिक हिर अपनी मां की कसम खाल करव देघ आणा इसिफ तेरी या मेरी मां नहीं पूरेट डेश की माहों कि कसम तुने मा की कसम खाई यह जरूर देगा कल मिलता हूं कल सच में देगा ना देदूंगा चलता हूं आपको थोड़ी और दाल दूँ बेटी आमिनी तुम भी बैठो और खा लो परवा नहीं आंटी इनका होने के बाद हम लोग खाएंगे और एक दूग्या अहां पापा अगा है किया है अग्या है अग्या है दादा जी के एफटी से जो पैसे मिलें 65 मिलें न उनमें से कुछ पंदरा लाग मुझे मिल सकते हैं मुझे नया बिजनस शुरू करना है शरम लाज कुछ है तेरे पास बत्तमीज कहीं का बिजनस बिजनस करके पांच लाग डुबा दिये ये कम है क्या तेरे लिए यू लेजी बास्टार्ड सोबह ही तुझे समझाय था ना तेरी समझ में नहीं आता क्या दो दिन में अगर नौकरी लेकर नहीं आया तो तुझे और उस लड़की को इस घर से लाथ मार के बाहर निकाल दूँगा क्लीनर का काम कर ड्राइवर का काम कर या जाके भीख मांग मरना है तो मर जा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता नालायक सुनिये जी दवा खाकर सो जाईए अंकल हमेशा ऐसे ही कम बात करते हैं क्या आउटी मुझे का क्या पूणिये जीी तेह से सब्सक्षा प्रूएppen जर से सक्षब प्रिज़्या यालायक फ्रूएppen प्रूब अंकल पापा आप सिकल्वो ए रेडियो आफ करो सॉरी पापा तेरी नौकरी का क्या हुआ उसी में लगाऊं पापा दो दीन का टाइम देदीश यह पापा आपको कितना वक्त लगेगा आपकी कोई मीटिंग है क्या सार चिपचप वेट कर तो आपकी क्या तेरा चेहरा इतना उत्रा क्यू है क्या तो पुंके का तो पुंके का तो पुंके का मुझे इसकी आदत नहीं है मुझे पता है तुझे किसकी आदत है और किसकी नहीं है वो ठीक है पर तेरी दुलहन कैसी है मेरी शादी हो गई तू कैसे जानता है हमारे घर में क्या हो रहा है मुझे पता नहीं चलेगा क्या पापा ने घर से निकालने की दंकी दी आ, तेरी तरह मुझे निकालेंगे नहीं मुझे निकालो तो मैं कुछ नहीं कर पाया, तुझे निकालेंगे तू क्या उखाड लेगा Thanks, I can take care of myself. Shut up and get lost. Oh, okay, then take care. So, हमारे पास बहुत अच्छा काम है, अगर तु करना चाहता है, तो मुझे से कलान अगर में आके मिलना, जिंदगी बन जागी तेरी. ए, तेरी कुछ आने को बोलाना, चाह, या, जा रहा हूं, जो बोला उसे, भूलना मत. अगर क्यों इस इंसान को छोड़ती नहीं हो तुम्मा, पहले ही छोड़ देती ना, तो इतने सालों तक टॉर्चर नहीं सहना पड़ता. बताती हूं, शादी के कुछ सालों तक तुम्हारे पिता बहुत अच्छे से रहते थे. तुम्हारे पैदा होने के बाद पता नहीं कि वो मुझसे नफुरत करने लगे. मैंने सोचा था, तुम बड़े होकर कुछ कमाने लगोगे, तो मैं तुम्हारे साथ कहीं अलग रहने लगूंगी. राम को देखो कैसा है, और तुम कैसे हो. बेटा, हम सब उनहीं पर निर्भर हैं. और जब तक हम उन पर निर्भर रहें, तब तक हमें यह जल्म सहना पड़ेगा. गर में लफड़ा क्या है, और क्या होगा, पापा के जुम दिन बें दिन बढ़ते जा रहे हैं, हर रोज मां को मारते हैं, बिस्निस के लिए, एफटी से पैसा मांगा, तु देने से साफ मना किया, और इतना ही नहीं, बीवी के साथ घर से बाहर निकालने की दमकी दे रहे, उसे लेकर कहां जाओंगा, पागल हो क्या हो, अगर यह सब उसे बताओंगा ना तो वो घर छोड़कर भाग जाएगी, इस बात कडर है मुझे, मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूं यार, मैं उन्हें मारूंगा नहीं, यह मारने के लिए नहीं है, इससे बाटी हमेशा के लिए पैरलाइज हो जाएगी, कॉफी में मिला के दे देगा तो, बस, उससे हमें हमेशा के लिए आराम मिल जाएगा, नहीं, नहीं मैं नहीं कर सकता, अरे, वो मरेगा नहीं, सिर्फ बॉड़ी हमेशा के लिए पैरलाइज हो जाएगी, इनफेक्ट उसके पैरलाइज होने से हमारी ही मुसीवत बढ़ेगी, अच्छे से खयाल रखेंगे, कम से कम घर में शांती तो रहेगी, माको, बच्पन से तुने देखा है न, उसने कितना ठॉर्चर किया, एवडी का पैसा नहीं चाहिए क्या, तु कब सेटल होगा, बोलना कब, सेटल नहीं होना क्या, कब होगा, तुझे जल्दी से पैसे मिलेंगे यार, ऐसे ही रहना है क्या, मुझे इंट्री मिलेगी घर में, ज्यादा मत सोच, ले ले, हम, मुझे इंट्री इंट्री, हुंग पूर्णूर्णूर्ण। मौर्निंगू। मॉर्णूर्ण। मुझे अज़ाए विट्री, रोज़ादी। वो ठीक है पर ये क्या है एनर्जी के ले लेकर आये हो क्या यह तो March यह छी कि के लेकर आये हो गया यह मेर तुम्हारा है सोचकर मैंने कोफी में डाल दिया जोक ठीक है लाओ दो क्यों दो क्या है आज जैसा क्यों कर रही हो और वैसे भी बोडी पीन तुम्हें मुझे नहीं है माँ हुँ जरा उपर आओ न तुम पागल होगी है क्या माँ पहले मेरी बात तो सुनो शर्णम शर्णम गच्छामी जद्यमर्णम गच्छामी शर्णम शर्णम गच्छामी जद्यमर्णम गच्छामी जद्यमर्णम गच्छामी जद्यमर्णम गच्छामी जद्यमर्णम गच्छामी जद्यमर्णम गच्छामी जड़ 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 कोफे लेगा रहा कोफे लेगा रहा मैं जाब नहीं करूंगा बापा जरावा दर्वाजा बंद करके इधर क्या हुआ जर्वी चड़ गई है कोफे लेजिए फिल्टर कॉफे है ना इसे और इसकी बीवी को दो दिन बाद घर से निकाल रहा हो मैं प्रूर्शा नहीं कोफे लेगा रहा है डसोय हो इंक हम एक जहां। झाल, झाल, झाल झाल, झाल, झाल झाल, झाल, झाल झाल, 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 झाल मा, पान लेकידर आओना झाल, झाल, गाल, झाल, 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 झाल माँ और एक गंटा रुक कर मैं यामिनी को जगाऊंगा और उसे सब्सक्राइब और तुम भी याद रखना ऐसा ही कहना है तुम्हें यामिनी यामिनी क्या हुआ लक्षमान क्या हुआ पापा को पेरलिसिस का अटेका है वाट यह यह आखिर हुआ कैसे लक्षमान रूस की ओफिस से वापस आने के बाद कौफी पी रहे थे शड़नली कप नीचे गिर गया हम कुछ समझ नहीं पापा हिल नहीं रहे थे फिर मैंने डॉक्टर को फोन किया डॉक्टर ने कॉल करके बताया कि आपा को पर्मेनिंट पैरलिसिस हो गया है तो मुझे क्यों नहीं जगाया तुमने क्या करूं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कंट्रोल योसेल्फ आउंटी काम हो गया कि आउंटी मैं देखती हूँ आप यह भाईया है आमिनी आये आये मैसल राम माहिती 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 मा, शादी कर लिया मैने, मा, माहिती, माहिती, पारवाती, जी, सॉरी, मा, आशिर्वाद दो अच्छा, मा, पापा कहा है, वो अपने कमरे में है, माहिती, आओ पापा, माहिती, माहिती, पापा, अपने हाथों से भले यह आशिर्वाद नहीं दे सकते, पर इनका दिल बहुत बड़ा है, चलें क्या, पापा की ऐसी हालत के समय, मैं घर आओंगा, कभी सोचा नहीं था, मा, अरे मा, रोना बंद करो, कष्ट इंसानों पर ही आता है, मा, कष्ट देने वालों पर जल्दी आता है, यामिनी, घर का मंदिर का है, भक्ती जादा करती है, ये, भगवान से प्रातना करना कोई बुरी करनी है, चल, तेरी शादी होगी तुने बताया नहीं, तेरी होगी तुने बताया था क्या, चल यार, सामान लेका राता हूँ, चलता हूँ, सुनो, यामिनी, एक ही बेडरूमें और दो कपलें इसलिए तुम्हें बिलकुल तरने की ज़रूरत नहीं है, एक दिन तुम शेर करना, एक दिन हम कर लेंगे, इतना बड़ा हॉल है, किस दिन काम आएगा, अकर तुम्हें कोई भी परिशानी होगी तो बेजिजक आकर बता यह हमारा घर है, अरे आपरे माहिती, तुमसे बात करते करते पापा के लिए जो वीलचेयर और रेडियो लाया था वो तो दिया ही नहीं, देखा पापा से बात किये हुए बहुत दिन हो गए, मैं बात करके आता हूँ, जब तक तुम जाके फ्रेश हो जाओ माहिती, ठीक ह आखों के अलावा कुछ काम नहीं कर रहा है, सुना है, जब मैं बड़ा हो गया और जब मुझे नौकरी नहीं मिली तब तुमने मुझे घर से निकाल दिया, दिन रात देखे बिना तुमने मुझे टॉट्चर किया था, तब मेरा भी यूही बेजा छोड़कर, हाथ पैर का काम नहीं कर रहे थे, अब तुम्हारी बारी आ गई, क्या हुआ, गुस्सा आ रहा है, तो तुने बचपन से जवानी तक जो टॉर्चर किया है, उसके लिए ये मेरा गिफ्ट है, तो हिरन ने एक अश्यप बन गया था, तो मुझे प्रहलाद बनना पड़ा, मैं नर्सिम्ह स्वामी, मैं भगवान हूँ, तुने गल्ती की मैंने सजा दी, तो फिर अगले जनम में ये सब याद रखे अच्छा इंसान बनने की कोशिश करना समझा, लड़कियों की तरह तु रो कियो रहा है, अरे तेरे लिए मस्त किफ्ट लाया हूँ, तुझे मेजिक पसंद नहीं इसलिए ये ये लाया हूँ, तु अमेशा ऐसे पडा रहा, इसलिए ये लाया हूँ जीमन है मेरित्यू है जीमन पानी थैंक्स बेटी पानी थैंक्स बेटी क्या हो तुमारे पापा को रोज ओफी जा के सब को आसाने वाले इंसान के साथ इसा होगा मैंने सोचा नहीं था कॉफी लीजिये कैसी है बाबी जी मैं ठीक हूं अखिर इनके साथ यह सब कैसे हुआ अच्छा बेटा अब इनकी रिकवरी नहीं होगी क्या रिकवरी नहीं हो पाएगी अहां मेरे पहचान में एक आयरवेदिक डॉक्टर दिल्ली में है वहां जाकर दिखाए क्या ठीक है अंकल जरूर चलेंगे आप पता लगा कर बताएए ना अभी कॉल करता हूं लगता है बीजी है उठा नहीं रहा है मैं पता करके बताता हूं बेटा ठीक है एक पर उनसे बात हो जाए तो हमें बता दीजिए ठीक है वैसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है रोज ओफिस जाने से पहले आपके घर पे आकर ओफिस के हाल चल बताऊंगा अपने फ्रेंड को अगर आपको कोई इतराज ना हो तो इसमें पूछना कैसा आप कभी भी आईए ज़रूर आईए अंकल ठीक है बेटा अपना ध्यान रख माँ पापा को ज़रा बाहर से गुमा कर लाते हैं ठीक है बेटा बेटा बी केफुल विद दड़ना इव्ज आप इवरी शार्प इट विल किल यू माइव बीटीफुल लेडि़ इस राम अपने पापा से कितना प्यार करते हैं आपको पता है आंटी हमेशा उनके बारे में ही बात क्या करते हैं इन फैट कहते थे जब तक पापा अशिरवाद नहीं देंगे हमारी शादी कंप्लीट नहीं होगी अच्छा हाँ वैसे तो मुझे भी मेरे घरवालों को छोड़कर घर से अलग होकर यहां आने में डर लगा पर यहां आने के बाद सारा डर खत्म हो गया पर बिचारे अंकल के साथ ऐसा नहीं हुआ होता तो अच्छा होता है यह बगवान इनको क्या हुआ हुआ है एफडी से किना पैसा लेकर आने की सोच रहा है 15 लाख क्यों पूरा एक ही बार में ले सकते हो ना बार बार इसके साइन की जरूरत क्या है देख मेरे लिए भी 15 लाख काफी है तेरे मेरे तीस तीस निकाल ले तू अपने पैसे अगडी में डाल देना ठीक है जी पापा जी अब कैसे है अब यह ठीक है अच्छे है आज सुबा आपके घर से शास्त्री संगीत की आवाज आ रही थी वेस्टन में उजिक सुन-सुन के जो कान पक गए था ना बहुत सुकून म अब में लुक्त कर संगीत में ना आए तो समझ लो आदनी बहरा है समझ में आये अ सही का समझ गया सार होके वैसे मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है यह अपना बुढ़ां करे का कैसे सई का है पिर इसका क्या करें अँगुथा लग वा सकते हैं कि पता करें इसके अलावा इनका बैंक में कोई पैसा है क्या अहां बैंक में तो इन्होंने कोई पैसा नहीं रखा क्योंकि सारा पैसा ब्याज पर घुमा रहा है हमें उधार लेने की आदत है और इस बुढ़ों को उधार देने की यह खुसट जिन्दगी बर ऐसे ही काम करता और इसकी तो मैं क्या अब क्या करें सबको दे दिया चल अब क्या करना है मेरे पापा की तबियत ठीक नहीं है यह कहके भी की मांग सकते है जो पैसा हमें देना च अब देखो किस तरह रोने की शकल बना रहा है यह बाहर क्यों खड़ी है हाई महीती हाई यहां क्यों खड़ी हो सोई क्यों नहीं वो क्या है कोई लड़का तुमसे मिलने आया है मैंने कहा तुम्हें आने में तेरोग की फिर वह अंदर तुम्हारा वेच कर रहा है नाम क्या है कोई नागेश नाम का है यह मैंनी सो गई क्या हाँ सो गई है तु अंदर जा मैं आता हूं जा है है नागेश कब आया link मrires रिशान माई पैचान गया कब से आया हुआ है मुझे आये बहुत समय हो गया तु किसी ज़रूरी काम से बाहर गया था ना हउ भाबी ने कहा तो मैं तुमारा वेट कर रहा था है कफिया क्या मुझे निया दिया इह तुमारा ही घर है ना अच्छा है राम मैं तो समझ रहा था कि तुम रोट पे घुमने वाले आवारा हो तुझे पैसे तो दे दिये लेकिन मिलेंगे ये नहीं मिलेंगे ये ही सोच रहा था मैं लेकिन आज तेरी फैमिली को देखके मुझे विश्वास हो गया है कि अब मेरे पैसे अब कहीं जाने वाले नहीं ह अगर थोड़ा जल्दी मिल जाता तो बहुत अच्छा होता ना यार नागेश तुझे कितनी बार बोला है कि मैं दे दूँगा तू हमेशा मुझे गलत समझता है यह कौन है छोटा भाई है हलो भीया मैं नागेश राम का फ्रेंड हूँ मेरा फ्रेंड है नाइस अच्छा सुनना सबी सो रहे हैं हम बाहर जाकर दम मारते हुए बात करें कि तुम्हारे साथ दम मारते हुए बात करूँगा तो बहुत मज़ा आएगा अच्छा मौसमय ना अरे मुझे भूट थंड लग रही है तुझे नहीं लग रही है क्या अरे काले लोगों को ठंडी नहीं लगती अच्छा मजा कर लेता है तु यार थोड़ा टॉट्च अन करना अच्छा करता हूं यह जलाएंगे तो मच्छ सब भाग जाएंगे तो अच्छा बनाता है राम एसे रख और बता क्या चल रहा है अच्छा राम तुने कभी बताया ने कि तेरे यहां फैमिली रहती है और इतना अच्छा घर है इस घर में तेरा भी इससा होगा ना तुने यह सब मुझे पहले क्यों नहीं बताया तेरा इतना बड़ा घर था तो तुने मुझे क्यों नहीं बताया ब मुझे वही तो एक दिन में तुम्हें ओटो में जाते हुए देखा तो तुम्हारा पीचा किया और यहां के देखा तो इतना बड़ा घर इतना अच्छा परिवार मैंने डिसाइड कर लिया कि सुबह जाकर अपना पैसा तेरे से लेकर ही लोटूंगा मैं कहां भागूंगा मैं नहीं दूंगा क्या अब आज पर जिसने पैसे दिये कहीं उसे तो एड्रस तुम्हें नहीं बताया नहीं मैं तो उससे कभी भी बात भी नहीं करता हूं राम वह अच्छा इंसान नहीं है और मैं तो कहता हूं तू भी कभी उससे बात मत करना मैं बात नहीं कर देंजर वो बापरे बहुत डेंजर होते हैं अच्छा एक बार आप अच्छा दिखा अरे क्या हो अराम हुम हुम कर दो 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 बाह भो हो जो कि अभीर ठकलो करते हम उता है हादա arts करता मनत्र कंटुल करता में पारoten और वो जो अब को किया हुआ है। क्या हुआ है तो बेल से कह रोड़ है बहुत बड़ी गलती कर दी मैंने मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था शान्त हो जाओ मा उन्हों ने जो तुम्हारे साथ किया है न उसके सामने ये कुछ भी नहीं है तुझे कुछ पता नहीं है मैं इस घर में नौकरानी थी क्या तुम्हारे पिता की पहली पत्नी राम को जन्म देकर मर गई थी ये क्या कह रहे हो तुम बाद में हम दोनों के बीच संबंध बन गया पर मुझे इन्होंने रखायल के तरह नहीं रखा मुझसे इन्होंने शादी की तेरा जन्म हुआ तो पाल पोस कर बड़ा किया अगर ये चाहते तो मुझे छोड़ सकते थे लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया मैंने इनके साथ बहुत बड़ा न्याय कर दिया सुन कुछ भी नहीं हुआ है मां बस दुखे इसलिए रो रही है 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 जो कह रहा है वो सुनना मुझे पता है कि हमने कोई गलत काम नहीं किया यह मामला गर बाहर केसे को पता चला तो गलत ही कहें तो दुखी रहो डरो भी पर बाहर केसे को मत बताना पती अभी जिंदा यह शिंदूर क्यों मिटा दिया मां लगाओ okay good morning Mahiti morning यहामेनी उठ्टके जिया अभी नहीं सुरी है अभी तक नहीं अभी तक नहीं नहीं नहा लिया क्या नहा लिया तुम भी जा के नहालो तुम नहला दो नहा अच्छा लगेगा नहा दो नहुआ शरम माँ हमेशा रूती क्यों रहती है ऐसे तो मुश्किल हो जाएगा तू फिक्र मत कर मैं देख लोगा क्या देख लेगा तू पटीके साथ होगा तो कोई भी बिवी एसे ही करेगिगी ने और इस बात को लेकर तू ओर्येक बिल्कुल मत कर कहा रहा हुना मैं पुर्डेख लूँगा तो देख लूँगा तू देख लेगा ना okay अच्छा बड़े बेटे तुम ही हो अंकल क्या करते हो मैं फिलाल तो कुछ नहीं कर रहा हूँ और इंसान क्या कर सकता है वो तो सब भगवान करता है हाँ वो तो है हाँ अंकल लक्षमन हाँ अंकल आयरवेदिक वाला डोक्टर तो बाहर गया है दस दिन के बाद आएगा आता दिमाग मत लगा बीपी बढ़ जाएगा सब ठीक है ना चेक में बाहर जा रहा हूं जल्दी आजाओंगा अरे क्यूं क्या हुआ रात को ठीक सी निन यहींक्या चेहरा उतरा हुआ क्यों है आई थी थोड़ा सर्दर्थ था क्या अभी कैसा है काम हो गया अच्छा है ना शुक्रा है बगवान का तुम ठीक हो ना टेबलेट्स लेकर आँ अरे पूछ क्यों रहा है तु पती है थे न ना शिरदर्द कैसा है अच्छा यह ना जाने दे शुक्र एंद बग्वान का चीक रेस्ट करो तुम हाँ लक्समार था क्या हो यह क्या है यह क्या यह यह बुला रही है ना हम बोलो कि अच्छा कोई पर्सनल बात करनी होगी ना मुझे पता नहीं था वो सॉरी क्या बात है कब आओगे बैंक जा रहा हूं एक गंटे में आ जाओगा जल्दी आ जाना शूर तुम्हारा राम करो मुझे माफ कर दीजे जब से आपके साथ मैंने ऐसा किया है मुझे बिल्कुल नहीं नहीं आ रही है अगर मुझे माफ किया ते एक बार अपनी पल के जपकाओ सब्सक्राइब होगा धुट्जा उएक और अभी तुम्हें अपनी मा को संबालना चाहिए अचा क्यूं क्या हुआ जब आप घर पे रहते हैं तो ठीक पर आप उनसे बात करेंगे तुन्हें बहुत अच्छा लगेगा ठीक किया तुमने बात करूंगा करनी पड़ेगी बेटा होने कनाते यह मेरी कि देख पाया था अब मेरी बात ध्यान से सुना यह एक हफते तक तुमने यह मर्डर देखा यह किसी को पता नहीं चलना चाहिए तब तक तुम्हें संभाल कर रहना हो गए यामीनी ठीक है न तुम यह क्या बोल रहे हो लक्षमिन हम पुलिस के पास जा रहे हैं ना बात समझ यह मैटर हम नहीं ला सकते उसके बाद अगर तुम कहोगी तो मैं खुद पुलिस के पास चलोंगा तुम्हारे साथ पर अभी अगर उसे यह बात पता चल गई तो वो कभी साइन नहीं करेगा और यह घर हमारे नाम नहीं हो पाएगा तुम्हें समझ में आ रहा है ना समझ कि आ रहा है लक्ष्मन पर यह हमी यह घर क्यों देगा वह मैं सूचूंगा आ वह मेरा बड़ा भाय है मैं जानपा उसे कैसे मना नहीं लक्ष्मन सोचो मत उसे अकर तुम्हरे बार पे पता चला तुम्हें भी मार डालेगा प्लीज यहां से चलो चलो तुम मारी हो रिए हो लेकिन तब तक, प्लीज, तुम्हें उससे संभल कर रहना होगा, बहुत ही नॉम्मल बिहेव करना होगा, ठेक है न, यामिनी, I know this is not normal, मैं गलत कह रहा हूँ, ये भी मैं जानता हूँ, लेकिन प्लीज, मेरी खातर यामिनी, प्लीज, इतनी दूर, टैक्सी में जा सकती थी न, एक तो इस खटारा गाड़ी का सल्फ काम नहीं करता, ये तुम से स्टार्ट नहीं होगी, मैं इतनी कमजोर भी नहीं हो, समझ लो तुम, दारा सिंग, तुमको छोड़ दू मैं, चले जाओंगी, बाबी कहां जा रही है, मंदिर, या जाने गई है, आप जाएए, अच्छा, ठीक है, मैं चलती हूँ, माइटी, समल के जाना, क्या है, मैंने अपनी बीवी को बाहर भेज दिया है, तू भी अपनी बीवी को बाहर भेज देगा तो, महां से बहुत कुछ बात करनी है, ठीक है, या मिनी, वो माँ की तबियत थोड़ी ठीक नहीं, पौधों को पानी देदो ना, ठीक है, हाई अंकल, हाई बेटी, गर पे सब लोग है क्या, हाई अंतल, वो क्या है कि सुबह में हेलमेंट भूल किया था, वो ही लेने है, अरे, मैं लेकर राओं क्या, अरे, ने ने बेटी, तुम अपना काम करो, मैं लेकर आता हूँ, तुमें बोल रहूं तो समझ में नहीं आ रहा है क्या, तुम ऐसे ही रोती रहोगी तो हम पकड़े जाएंगे, तुरुक मैं बात कर, बात कर, क्या बात कर लेगा तु, बात कर ना कुछ, क्या हुआ, तुरुक मा, कब से समझा रहे हैं, तुमें समझ में नहीं आ रहा है, क्यों नहां सिनकी है इनसान हुआ जो चाहिए बाप is that result अगर उसे परेलयाइज नहीं सेौ तो तांगे तुम परेलयाज हो जाती तुमें कि लगता है कि तुमने कोई गल्ति कर दिया तो उसे मन में दबाना कर रखो क्यों अंकल कैसे आना हुआ कुछ नहीं बेटा वो हेलमेट भूल गया था वही लेने आया था चलता हूं बेटा क्या है कहां ले जा रहा हूं मझे देख अंकल यह हमारा पोस्नल मैडर है इसमें डांग मत अड़ा यहीं तुमारे लिए अच्छा हूं इतना अच्छ है इंसान के साथ ऐसा क्यूं कर रहे हो काहे का अच्छा इंसान उससे बड़ा जल्लाद मैंने आज तक नहीं देखा उसने जो हमारे साथ किया ना उसके लिए उसका अगला कपका काड़ देना चाहिए था ए रुखना बच्पन से हमने जो सहाब वो तुमें पता है क्या हमाने पास और कोई चारा नहीं है इसलिए चार से संधारीज दो सब्समें नहीं आरा है थीक से पकड़ जोड़े क्या कर रहा है जोड़ो है आज पड़ेु टेक्ट्रमना है थीक से पाखे लगी यूज साथमै। जय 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 क्वार के जाए बड़े हैं झाल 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 भाबी माँ आपको बुला रही है झाल क्थ evidence क्थे नक्ड़एड झाल झाल क्थे पुला तुम ही हो क्या सीरियल किलर जिसे पुलिस जून रही है और साथ ही पुलिस वालों का कहना है कि आधे ब्लेट के टुकड़े से गले काटता है ब्लेट के आधे टुकड़े के बारे में तो पुलिस ने नहीं बताया मैंने आथा ब्लेड क्यों इस्तमाल नहीं किया यही सोच रहे हो ना तुम वैसे नागेश को तुमने मारा यह मुझे पता है पता है क्या लेकिन मैंने तो तीन हत्तिया की है तो फिर वो छे क्यों कह रहे है क्योंकि बाके की तीन मैंने किये है यह हुई न बात किया न बच्प जुकानी पाया, पापा से मांगे तो उन्होंने मना कर दिया, और वो तीनों घर के कागजात लेने के लिए खाराने वाले थे, ऐसे मैं मैं क्या करता, कि तभी मैंने न्यूज में देखा, कोई सीरियल किल्या, ब्लेड की मदद से बेवचा लोगों को मार रहा है, मुझे लग और बहाया ये ठीक नहीं है, और हमने जोह हाथियान की यह रहाए लुद्पणा ये वासू अंकल की पापा के चकर में बेवज़ा करनी पड़ी वह नब उन्हे उन्हें मारने की रादा नहीं था। मुझे पब भी ठीक नहीं मारेंगे। नहीं मारेंगे। कि अगर वासू उंकल जितना बड़ा कारण आया तो मारेंगे क्यों क्या बनाया बन गया क्या राम महिती इस नोट राइट ताम यार महिती बैठो क्या हुआ तुम्हें लक्षमन को वासू अंकल का गला करती हुए मैंने देखा राम यह क्या बोल रही हो तुम सच कह रही हो राम मैं मंदिर से घर आ रही थी ना वहां रास्ते में खंडर जैसा जो घर मिलता है ना वहां मेरी गाड़ी बंद हो गई थी वहां एक पुराना मंदिर है ना राम वही मैंने यह सब देखा राम उसके साथ किसी और को भी देखा था क्या नहीं वो केला ही था मैं बहुत डर गई थी किसी तरह यहां तक पहुची हूँ न्यूस में जो दिखा रहे है ना यह वही किलर है राम ब्रेट से मारा था क्या उसने जस्वां थी वही हो गा शायद सेरीयल किलरा बुझे बहुत डर रहा है पुलिस को बता दे क्या जल्दबाजीbaj मत्कार माईती हमें बहुत संभल के रहना होगा खास करके तुम्हें आने वाले दश दिनों तक तुम्हें पहले की तरह ही रहना होगा पर क्यों राम पुलिस उसे डर के बैठ नहीं सकते ना हम उसे पकड़वा रहे हैं उसे बिल्कुल पता नहीं चलना चाहिए वासू अंकल की लाश को कहा चुपाया हमें डोड़ना होगा फिर उसे बाहर निकाल के पुलिस को सबूत के साथ उसे पकड़वाएंगे दूसरी बात यह जायदाद हमारे वो पेड़ के नीचे बैठेगी क्या नहीं न यहीं चाहती हो देखो जो तुम कह रही हो वही होगा बट जायदाद हमारे नाम पर होने के बाद देखो उसके नाम पर अगर केस करेंगा तो वो भी जायदाद हमारे नाम नहीं करेगा सो पहले जायदाद अपने नाम करके फ मुझे तुम्हारा साथ चाहिए माहिती तुम्हें पता है ना तुम मेरे साथ खड़ी रहोगी तो मैं खुछ भी कर सकता हूं ओक्य राम क्या हुआ राम बिचारी मेरी मा राम और लक्षमन को जनम दिया स्वाचु रही है राम और रावन को जनम दिया उसे नहीं पता रुना अरा है माइथी खुछ जाना है यह तुम लोग बताओन यह तुम बोलो माहिती मेरे हिसाब से तो मंदिर जाना अच्छा होगा पर मुझ लगता है तुम बहुर होग और मंदिर क्यों माहिती कोई पिक्चर विक्चर देखने चलते हैं वह जैसा तुम कहो कोई बात नहीं मंदिर जाएंगे अगले फ्राइड़ी एक मुवी रिलीज हो रही है तभी जलते हैं क्यों यामिनी ठीक है ना ओक्य मैं ये बोज उठाने ही पा रही हूं जी मैं सोच रही हूं कि सारी बातें बहूं को बता दूँ मा माहिती का मंदिर जाने का मन है चलोगी क्या नहीं इनका ध्यान रखने के लिए मैं घर पर ही रहूंगी वही का मैंने तुम्हें तो ध्यान देना होगा ना गाना सुनू पापा मन को सुकून मिलता है या मिनी रुको अरे क्या हुआ मुझे थोड़ा सर में दर्द है फिर से सर दर्द ही सारी हमारी वज़ा से हमने लेट किया इसलिए ऐसा कुछ नहीं है सच में दर्द कर रहा है पका ना हाँ आप जाए बेटी आमिनी ओ आईए सिर्धर्द आप कैसा है अच्छा ही आउंटी मैं खुद आपके पास आने की सोच रही थी पर आप खुदी आ गई है बोलो कोई बात नहीं आप बोलिये कैसे बोलो मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या हूं आउंटी ऐसा लगा जैसे राम यहां पर हो चाका राम हाँ मैं देखकर आती हूं कि बेटी यामिनी हाँ चाहों आउंटी तेरे अंकल कहीं दिखाई नहीं देरे देखा था मैंने बाहर थोड़ा और आगे जाकर देखो ना बेटी पेर आम तो नहीं उठा ले गया हाँ मैं देखती हूं आपके पार्वती मुझे बचाओ ना इसा मत करो मत करो अरे जाने दो मा तुम वैसे भी ये बात सबको बता दोगी अभी मैं इने मार देता हूं उसके बाद तुम चाहे जिसे बता दो मैं किसी को नहीं बताउंगी जोड़ दो उन्हें कुछ मत करो तुम पर भरोसा नहीं अ एमा उन्हें नीचे उतारो मैं किसी को नहीं बताऊंगी फाक्का हुआ सच में मैं नहीं बताऊंगी नहीं बताऊंगी किसी को ड़़ लग रहाया ना पारवती को देख तेरे लिए कितना रो रही है और तू उसे पगली बुलाता था पगली ही है नहीं तो इतना टॉर्चर करने के बाद भी तुमारे लिए क्यों रोती तुझे पंदर मिनिट का टाइम दे रहा हूं इस बीच में जिसको बताना है बता दो लेकिन पंदरह मिनिट के बाद तुम घर से बाहर नहीं जा सकती घर में बहूं से भी बात नहीं कर सकती और सबसे जरूरी तुम रो नहीं सकती रोना बंद करो क्यों रो रही हो अगर इसम को नहीं बताऊंगी तुम सबको बता ενों कि यही को तुम्हारा सबदे बड़ा प्राब्लम इस हम परहले वगल हम और जरों बंद करो बंद करो बंद करो बंद करो बंद करो कि इन अउछ जब देखों कि चिलाने के वाइक लग जब ले गए थे अंकल को क्यों, बहुत फिकर कर रही थी ना, माने बताया, वो जब मैं बाहर जा रहा था नो पापा बहुत उदास लग रहे थे, और इनको उदास देखकर मुझे, इसलिए मैं ने ताजी हवा खिलाने उपर ले गया था, तुम दोनों कुछ बात कर रहे थे ना, इसलिए डिस्टरम नहीं किया मैंने, वो उपर काफी दूल उट रही थी ना, तो दूल आखों में पढ़ गए, इसलिए आसू निकल रहे है, हो गया ना, चले, राम, तुम लौट के क्यों आए रोमेंटिक विदा, सही कह रहा हूं न, माईती, तुम मुझे वहां अकेले, उसके पास क्यों छोड़ क्या आगे, मुझे कुछ हो जाता तो, उसने कुछ किया क्या, नहीं, अगर कुछ कर देता तो, मैं कितना डर गई थी, पता है, कुछ नहीं करेगा, अगर तुमें उसन चुआ भी तो, उसकी उंगलियों को काड़ दूगा, उसे पता है, तुम इस तरह बाते क्यों कर रहे हो, मतलब वो, अगर तुम्हें किसी ने कुछ किया, ये खयाल भी मैस है नहीं सकता, मुझे गुस्सा आजाता है, फिर भी, प्लीज, ऐसी बाते मत करो, नहीं करूंगा, वैसे हम पुलिस कंप्लेंड कब तक करेंगे, बस और दो दिन, बस, रुकना क्यों है लक्ष्मन, उस लाश को हम खोदी खोद कर निकाले क्या, जायदाद हमारे नाम हो जाने के बाद, पुलिस को बताएंगे तो वो खोदा कर लाश ले जाएंगे, लेकिन तब तक तुम्हें बिल्कुल नॉमल बीहेव करना होगा, ठीक है ना? खुले आम शेहर में घूमने वाले किलर को पुलिस में पकड़ लिया है, लेकिन हत्यारा इस शेहर का नहीं है, विश्वस्त सूत्रों से पता चला है कि इस हत्यारे ने छे हत्याएं की है, कमिश्णर का कहना है कि उसकी दिमागी हाल ठीक नहीं है, हत्याएं उसके नहीं की ह ऐसा क्या देख लिए तुम दोनों तुम दोनों सीरियल किलर की न्यूज नहीं देख रहे हो क्या अरे माहिती वो कोई बच्चन का केबी सी शो नहीं है क्राइम शो है यह सब हमें मतलब इतना बड़ा सीरियल किलर वो एक पागल है सुनके शौक लगा बस अरे अमनी तुम तुम्हें भी शौक लगा क्या कुछ नहीं आफ्टर और एक पागल ने छे लोगों की बेरहमी से हत्या कर दी यह सुनकर बहुत दुख हुआ वैसे भी उससे बिल्कुल नहीं उससे पैदा करके रोड पर छोड़ने वालों को जेल में डाल देना चाहिए अरे पापा को क्या हुआ कुछ नहीं ग्लास गिर गया था मैंने सुच्छे पापा को कुछ हो गया कुछ हुआ है चल्ला दम मार के सुचाते हैं ए ची लक्षमन को इसकी बिल्कुल आदत नहीं है अरे हाँ क्यों पूछा मैंने पता नहीं याद ही नहीं रहा है सौरी वो जानता है वो बस ओवर्रेयक्ट कर रहा है हुआ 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 है हम उसे पकडवा रहे हैं ये बात उसे बिल्कुल पता नहीं होनी चाहिए लाश उसने कहां चुपाई है उसे ढूंड़के तब ही पुलिस वालों से रंगे हाथों उसे पकडवाएंगे हुआ है झाल झाल हलो सुभाश तुम्हारे पिता तीन दिनों से दिखाई नहीं दे रहे हैं, आके देख लो मैं कौन हूं वो जरूरी नहीं है अपने पापा की खबर लो, वो जरूरी है मेरा नमबर किस ने दिया तुमको और तुम कौन हो यह तुम्हारे पापा जिन्दा है या मरगे पता नहीं उनसे बात के हुए तीन दीन हो गए ना हो गया है वैसे भी मेरे पिता को कभी-कभी बिना बताए गाउं जाने के आतत हैं अपने पर बाद हो खुदी आ जाते हैं मुझे लगता है वो कभी नहीं लोटेंगे इसलिए जाके पता करो तुम्हारा नाम क्या है तुम्हें समझ में नहीं आता क्या कर रही हो तुम्हें दो दिन रुकने को कहा था ना मुझसे नहीं हो रहा है लक्षमन इसलिए प्लीज हम दुनों ने अभी प्रॉपर्टी के बारे में बात किये मैं उसे पैसे दूंगा और वो चला जाएगा और फिर ये सारी प्रॉप जाओ पीशंस रखो अकर उसे पता चला तो हम दोनों को मा डाले कावां प्लीज यामेनि तुम्हें रही हो ना आपको अदर्स्टान यूर सिचुएशन बट प्लीज बस दो तिन आपको एट्स्टाइए इस अग्या जो बट्सकता सकता सबीन चुम्हेस क्निक्राइब बेटी नहीं किन देना हाँ लाती हूँ बाभी पईया का है उपर क्या कर रहे थे गाना सुन रहा था सुन जाकर रेडियो जो लॉयर के पास जाना है लेकिन मैं नहीं आओंगा तू जाकर आना अल्रेडी बात कर लिया ना तुम जाओ ओके अंधर आ उसी अकेले भेज़िया तो पूरी जादाद अपने नाम करा लेगा तुम क्यूं ने गया उसके साथ वो सब हमने बात कर लिया है नहीं राम तुम्हें भी जाना चाहिए इसलिए तो हमने उसे पुलिस के हवाले नहीं किया ठीक है जाता हूपर यामिनी से तुमने कोई बात किया क्या हां हां नहीं हां बेटी यामिनी बेटी यामिनी पानी बेकार बहरा है जल्दी करो वो लोग आधे घंटे में आ जाएंगे क्या कहां वो लोग आधे घंटे में आने वाले हैं जल्दी करो आपको एक सच बता ना है पर समझ नहीं आ रहा कैसे बता हूँ राम ने अपने फ्रेंड की हत्या करके हमारे कंपाउंड में उसे गार दिया शहर की पुलिस जिस सीरिल किलर को ठून रही है वो और कोई नहीं राम है यह बात आपको कई बार बताने की कोशिश की पर पर हो नहीं पाया क्योंकि आपके साथ हर वक्त कोई हत्या कर दी उसने मुझे पता था वो कभी न कभी ऐसा काम करेगा जो अपने पिता को अपाहिश कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है बेटी यह क्या कह रही है अंटी मुझसे गलती हो गई बेटी राम ने एक तवा भिजवाई थी वो मैंने कौफी में मिला कर इनको पिला दी अरुनकी हालत ऐसी हो गई अरे मुझसे तवा ने बहुत बड़ी गलती का थेटी बहुत बड़ी गलती आ आ आ क्या हुआ? चुप चाप रहकर मैं जो बोल रही हूं वो सुनो तुम्हारा हस्बेंड एक सीरियल किलर है अपने फ्रेंड को मार के हमारे कंपाउंड में उसे गार दिया मैंने देखा था इनफ किसका हजबन सीरियल किलर है लक्षमन ने वासु अंकल को मार दिया मैंने अपनी आखों से देखा है वह सीरियल किलर राम ने कुछ नहीं किया है राम को भी इस बारे में सब पता है पर वो तुम्हारे बारे में सोचके चुप बैठा है लक्षमान ने माड़ा किया हाँ तुमने देखा था देखा है इसलिए तो बता रही हूँ अधी हम दोनों बहुत बड़े ख़त्रे में मैं नहीं हूँ तुम हो बता रही हूं तो समझ में नहीं आरा तुम्हारा पती मेरा पती दोनों सीरियर्ट किलर्स ओसक्ते या नहीं हो सकते हैं पर दोनों क्रिमिनल्स है उन्होंने आण्टी के साथ मिलकर अंकल को पैरलाइस कर दिया वाट पैरलाइस कर दिया हाँ लक्षमन ने किया होगा राम ने नहीं किया नहीं मालूखी ना आओ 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 मेरे साथ आओ तुम्हें दिखाती हूँ चलो आपके इस हालत की वजह मैं और बच्चे है तो एक बार अपनी आखें गुमाईये ना आपने अपने बेटों को सपोर्ट क्यों किया आँटी इतने सालों से इन्हों ने मारा गाली दी मैंने सब सहा लेकिन जब लक्षमन ने मुझे समझाया तो मुझे लगा कि मुझे इनके जुल्मों से छुटकारों मिल जाएगा लेकिन मैंने इनकी जिंदगी नार्क बना डाली सुन लिया ना तुम् तो मेरी बात नहीं मान रही थी तुम कुछ भी को यामनी तुम कुछ बहुत भी गोह या इस घर को पाने के लिए यह सब क्याया यह मैं मान सकती हूं पर वो खूनि है यह नहीं मान सकती सबूत के बिना कुछ भी बोलोगी तो नहीं मानोंगी क्या हुआ कुछ नहीं हुआ अंकल चक्कर खाके गिर गए थे आंटी जोर से चिलाए तो हम उन्हें यहां देखने आ गए काफी देर के बाद उन्हें होश आया है राम अरे तुम मुझे बताना चाहिए था फो अब बुलाया कि आंटी डॉक्टर को नहीं अभी तो यह ठीक है अभी तो ठीक है नमान ओके क्या हुआ अरे पापा को चक्कर आ गया था और वो गिर गया थे अग्या चाहिए तो राउत को कंपाउं में आनो यामिनी क्या बात है क्या हुआ कुछ नहीं थोड़ा सर में दर्थ है बस सोने जा रहे हूं ठीक है जाकर सोजा आज बेडरूम हमारे ही है क्या हो ना कुछ नहीं होगा ना इसमें जहर नहीं है नींद की दवा मिलाई है मुझे दो मैं खुद दे कर आती हूं क्या है मशेंी आड़ नहीं है क्या है झाँ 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 के लिहाँ जातना कि नहातै कि अ प्राम सो रहा है ना अँटी हाँ सो रहा है वा सो अँट राम ने नागेश को गाड़ दिया ऐसा कुछ कह रही थी न कहा गाड़ा दिखाओ मुझे ठीक है छोड़ो तुम्हारा पती खोनी है इस बात की टेंशन बिल्कुल मत लो तुम राम ने जैदात के बटवारे तक चुप रहने के लिए कहा है उसके बात क्या करना है सोचा जाएगा मैं हेल्प करूंगी भरोसा रखो तुम पागल हो गई हो क्या तुम्हारा पती मेरा पती दोनों के दोनों के लरे समझ में आ रहा है बक्वास बंद कर अपनी वुआ और शराम ने नागेश की लाश को कहीं और छुपादिया होगा मांना है तो मानो वर्ना मत मानो मॉखल देखो कल छे बजे तक वेटकरूंगी आना है तो आओ नहीं तो तुझे भी उनके साथ मरना है तो उनके साथ ही मर जीना है तो चल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो हुआ है चाहज है कर दो खाहि टो ए करू मुचची नहोगा क्या करना है मार देते हैं दोनों को पर क्यों हम दोनों के बारे में उन दोनों को पता चल गया है दोनों ने एक दूसरे को बता दिया है माहिती ने भरुसा नहीं किया लेकिन वो मुझसे आकर जरूर पुछेगी और मैं उससे जूट नहीं बोल सकता यामिनी को पता चल गया इसे लिए तो मानना पड़ेगा अरे देख जो भी हो मैं यामिनी को नहीं मारूंगा तु पागल हो गया क्या हम हत्यार है उन्हें पता चल गया है कल रात को नींद की गोली देकर सुला दिया बाहर जाएंगे तो सब को बता देंगी तुमारी बीवी आज बाहर जाने वाली ह है मैं यामिनी को नहीं मारने वाला यह जो प्यार का भूत चढ़ा है ना जेल में सब उतर जाएगा हेलो गाई है सुन मेरी बीवी को में कन्विंस कर लोंगा आज एक दिन अगर उन्हें रोक लिया तो काफी है और सुन अगर तेरी बीवी तेरे हाथ में नहीं रहती तो काट डालूंगा मुझे डर नहीं लगता जा जाके समझाओ उसे लेकिन अकर तु यामिनी के पास कया तो मैं तुझे काट डालूंगा तु यही कह रहा है ना कि अभी उन दोनों को हम नहीं मार रहे है बस बाहर मत चाने देना उतना ही बाहर तो छोड़ो घर से भी किसी को नहीं बता सकती देखते हैं मानती है नहीं यामिनी मैं जानता हूं तुम्हें मेरे बार में पता चल गया है और मेरे बात सुनने के बाद शायद तुम भी समझ जाओगे कि मैंने ऐसा क्यूं किया बस एक मिनेट प्लीज कल सुबह लॉयर आकर ये जाइदाद हमारे नाम कर देगा प्लीज तब तक रुक जाओ तुम्हारा मुबाइल राम के पास है तुम्हारा गुद मॉर्णिंग माइती गुद मॉर्णिंग गुद मॉर्णिंग क्या हुआ यामनी क्या हुआ तेरी वज़ात से मैं भस कई रात को ही जाना था अब बाहर नहीं जाने देंगे और जाने की कोशिश करूंगी तो तेरा पती मार देगा विश्वास नहीं हो रहा जाके पूछ लो वो खूनी अगर बाहर जाने देगा तो मैं मान जाओंगी वो खिलर नहीं है पूछूंगी कि बाहर कैसे नहीं जाने देगा मैं भी देखती हूँ कहां जा रही हो मंदिर मुझे तुम से थोड़ी बात करने थी अभी टाइम नहीं है राम आने के बात करते हैं अरे बात तो सुनो कहां ना आने के बाद महिती है हलो जी जी बोली यह अने सदाशिव जी का घर यहिए ना मैं व्यस्टु का बेटा हूं सुभाष्य हलो कैसे हैं आप हलो ऑटिया नमस्ते नमस्ते वासु उंकल के आप लोटे बेटे हो ना हाग जी हłem आपते बार से मेरे पापा मुझे मिलन भी हाँ अरे फोन किया थो फोन भी बंद आ रहा है association comment पूछा तो उन्होंने बताया है कि रोज आपके पापय से मिलने यहां आते थे नहीं वो यहां कभी नहीं आये थे है ना अंकल तो यहां कभी आये नहीं थे पापा अंकल के बार में काफी बाते करते हैं लेकिन भू कभी यहां आये नहीं थे नहीं आये थे तो ओफिस को लोगों ऐसा क्यूं आपको गलत इंफोर्मिशन मिली है करते हैं यहां करते हैं मैं भी कुछ ऐसा ही जाहता हूं है तो भी बढ़ा ले ना हमिशा एक जैसा हेर कट रखता है दो करते हैं इंगिन्या वेस्टन में हैं और भी उस तरफ और इंदि करने अगा में और भी उस तरफ तुम्हारे पिता को इन्होंने मार दिया, जल्दी से बाहर जाके पुलिस लेकर आओ, अगर ये बात उन्हें पता चली तो वो तुम्हें मार देंगे ओ शिट, शिट, सुरी, आपको भी जाना था, पता नहीं था, वो मुध होने में थोड़ा लेट हो गया, क्या हुआ, वो बातरूम में पानी नहीं आ रहा ना, तो ये बताने आया था, वो धोने को सोचा, पानी नहीं आ रहा है, तो एक दो भात रहें किया, फिर छोड़ दिया, वो मेरा कर्चिफ, मैं लेकर आता हूं, आप जाके बैठिए, लक्षमन, भाई को नाष्टा करा, अरे भाई, मुझे जाना है जी, भाईया ने कहा है, आपको बिना खिलाए भेजना नहीं है, बैठिए, अरे बैठिए ना, बातरों में आपका कर्चिफ तो नहीं मिला, पर कहा घज मिला है, हमारी वाइब्स बहुत होजियार है यार, मैंने बोला था ना, पढ़, तुने तो समझाने को बोला था, अभी समझ में आया हमारी पॉजिशन क्या है, मा, पापा को कमरे मिल ले जाओ, देखाना तो नहीं, मजबूरी में एक को और मारना पड़ा, जाने दो, अच्छा ही किया, आधा बलेट काफी होता है, कर देछो का ले टेमार करे देज्एर, का ले वान पड़ात नही भेनो? का लेड़ाल का ले ब को कर दो विंदी राओे मिल एक किया शराओंसे अराओ, ब्लेट दूख कर ले आओ माइथी दूख कर लेकर आओ क्यू रहे क्यू रहे ठीक सहाब कर पहर में लग जाएगा क्या देख रहे हो गला कड़ जाएगा अंदर जाओ इतना स्लो क्यू चल रहे हो पास चलो कर दो माई दी भाग पकट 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 जाने दे कोई बात नहीं इन्हें बाहर कैसे लाना है मुझे पता है तु जा के माँ को लिख रा क्या हुआ मा अंदर ही है मा अंदर हो क्या तेरी बोला था उठने से पहले ही मार देते हैं लड़किया है हमसे जादा दिमाग चलाती है सिर्फ कमजोरी ही नहीं हमारी ताकत में भी हमें माद देती है चल यह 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 यहाओ किया है तु रूख, मैं आता हूँ पावमगामरिस सरिगमाखागनपतिम् परिसरिस निरिपमसरिगमाखागनपतिम् तिससनिपनिपम्मारिसरिसमसपसनिमाखागनपतिम् अजय को चैनिक को भी जाना था यह लाइट वाली को फॉन कर नंबर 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 मुझसे क्यों मागना है मुझे क्या पता नंबर ने है टो चिला क्यों रहे किसे कॉल प्रों ताइम नहीं है यार माइधी लाइट वाले का नंबर है क्या देना ए जा रहे तेरे पासा नंबर नहीं है क्या तो एसे घूर क्या आए तेरी तु ए पले इसको अंतर लिजा तू चिल्ला मत नंबर मिल गया है हलो एलेक्रिसिरी ओफिस सर मैं साइनिक बीरो से बात कर रहा हूं यहां पावर नहीं है कितना टाइम लगेगा ट्रांस्फोर्मर जल गया है कल तक बिजली नहीं आप आएगी क्या किस्मत है हमारी कोई बात नहीं किस्मत हम बदल देंगे प्रांस्फोर्मर प्रांस्फोर्मर गया है बदल प्रांस्फोर्मर प्रांस्फोर्मर गया है फ्रीटी सब्सक्रांस्फोर्मर गया है अजब द्रीटी वादीवाधि वादी वानीदिरमागता गनवत तिम् कर दो मिनेट रुप जाएगी एक बार बोला समझ भी नहीं आया बंद करिये में तो पुलिस को बुला करके सब कुछ बंद करवा दूंगा बंद करो ठीक है अभी अभी करता हूं अभी करता हूं बाद में देखना मुझे पहले बंद करता हूं बंद करता हूं थाइंक्यों मोस्ट वल्कम क्या हूं वो पड़ोस वाला है उसके बच्चे को बुखारे सोया है जन्रेटर बंद करवा दिया दो मिनेट बोला कि रुख जाओ पर नहीं माना थोड़ा नहीं सोया तो मर जाएगा तो क्या हम नीन में भी काम कर रहे हैं पड़ोसियों को एक दूसरे की मदद नहीं करनी चाहिए क्या स्वार्थी कहीं का अरे बुखारी आया ना मारा तो नहीं है ना मार डालूँगा उसको और उसके बेटे को मार दूँगा मुसीबत तल जाएगी चाकू है क्या या बलेट से निप्टा दू उन्दोनों को सुन कल लॉयर आएगा तो पापा की दस्तकत के साथ-साथ मां का भी दस्तकत चाहिए अगर तब तक मा अंदर रहेगे न तो दिक्कत हो जाएगी पापा कुपा है बोलो इन्हें कुछ मत करो आंटी तुम चुप हो जाओ छोड़ दो आंटी ये लोग नहीं मानने वाले घर को अपने नाम करने के लिए आप दोनों के साइन चाहिए होंगे खास तोर से अंकल के साइन इसलिए वो जब तक साइन नहीं करेंगे ये कुछ नहीं कर सकते चलिए तेरे होने का क्या पाइदा है मेरा बोलना मैक कमकल गथा है कल सुबह दस बचे लॉयर आज आएगा तब तक मां का हमारी साथ रहना बहुत इंपोर्टन्ट है इन लोगों को धंका कर कोई फाइदा नहीं होगा मैं तो कहता हूं इन दूनों को बहला फुसला कर मना लेते हैं और बाहर निकालते हैं कुछ भी करके बाहर लिया उन्हें मार देते हैं यह खुश हो रहा है ना यह भगवान यामिनी देखो हम तुम्हें नहीं मारेंगे अगर तुम कहो तो एक डील करते हैं कल सुबह दस बचे लॉयर आ रहा है तब मां और पापा को हमारे साथ रहना होगा इसलिए मां को बाहर भीज़के तुम अंदर से लॉक कर देना हम दोनों जब रूम में चले जाएंगे उसके बाद मां बाहर आएगी और तब तक तुम दोनों भी बाहर निकल जाओगी कल लॉयर आ रहा है बोला ना तब ही हम दोनों बाहर आएंगे और उनके साथ ही बाहर जाएंगे नई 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 लॉयर के सामने बाहर जाना बिल्कुल मुम्किन ही अकर उसके सामने तुम दोनों ने कुछ कहा तो प्राबलम होगी न इन फैक्ट वो जब आएगा तुम दोनों को अंदर जाकर छुपना होगा या फिर लॉयर के जाने के बाद मा तुम दोनों को बाहर छोड़ देगी इन में से कोई भी रास्ता तुम्हें ठीक लगता है मुझे मन्सूर है अट को बाहर आप दो एगजा भे कोोपना अटा कर्वाम घब रास्ता बिंदेगी इन में वाईस्ता तुम छोड़ास्ता तुम काई भी रास्ता टूम्हें वादका घए प्लास्ता तुम है मां को बाहर बेचो और तुम दोनों जाकर अंदर शुप जा नहीं तुम दोनों रूम में जाकर दर्वाजा बंद कर लो उसके बाद ही हम आंटी को बाहर लाएंगे कि आंटी प्लीज आंटी किसी भी हालत में जब तक हम बाहर नहीं चले जाते आप दर्वाजा मत खोलना फिक्र मत करो बेटी मैं संभाल लोंगी कर दो कर दो दो जाना आप बाहर लोंगी कर दो प्लीज दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि हम अंदर जा रहे हैं तुम आ सकती हो बेटी धर्वाजा बंद कर दिया है तुम बाहर आ सकती हो क्यों मा तो मार बहुए मिलकर क्या खिचड़ी पका रही हो उन्हें तुम दोनों के बारे में पता चल गया है तुम दोनों ने नागेश और वासो को मार दिया है ये बात उन दोनों ने एक दूसरे को बता दिया तो तुमने पापा के साथ जो किया उसके बारे में बताया क्या वो मैंने अपने दिल का बोज हलका करने के लिए बताया था तुम्हें पकड़वाने के इरादे से नहीं बताया था मैंने मेरा पाप मुझी अंदर ही अंदर खाए जा रहा था लेकिन अब तुम दोनों जो को होगी मैं वही करा खूल कि तुम दोनों मेरे बेटे हो तुम दोनों की खुशी मेरी खुशी है मैं सच कह रहे है कि आध मरेफ हुआ है कर दूश प्रूबढ़ कर दो कि झालती है झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो ईो कर दो खरी वर दो जो जो फो जो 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 कि tekrar हुआैं रिवंडों। हार ओार ओारा वाई घर ओारा वाई खेली कर आदा दिक अल्ग करा दित MIN किर हार ओारा ओवर फ्मोर मेकार आदा आव ओचा र stories झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. जाल, झाल, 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 को याई था lång, झाल,तको छोगा ऐसे और पाल आगो झाल, याई झाल, याई अख चताता, प्ना मन णगे उख पार. मेरे बहूं ने मेरे बेटों को मार दिया अब जिस सीरियल किलर की तलाश कर रहें वो दोने यहीं है हमारे घर के पीछे एक लाश भी इल लोगों ने गाड़ रखी है ये बात मेरे बेटों को अब जल्दी आई ए यह, हुह, हुओ हुओ अचा रेचा रेचा अचा रेचा प्रस्ट तत्वमतिरेकं जेत्तु आली इनया पंतलीन विचार अन्य भृति चापल्या समुद्धीरनं धात्रेई प्रजनातकं प्रदिमि उत्थालं भूजाद्योतकं अस्तित्वंबरयु द्विपाक्तु विरजिम्हुन जर्चरं भूटकं मतर्चरं करने करें प्राभ जित्रचंस झाल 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 I love this family so much I wanna keep them all dead or I love this family so much I wanna keep them all